पिछले एपिसोड में हमको लेस्टर ने एक मिशन दिया था जिसमें हमको जाके एक स्मार्टफोन कंपनी के सीईओ को मारना था, जो कि हमने पूरा किया। और वो मारना इसलिए था क्योंकि लेस्टर पहले उस कंपनी का मालिक था, बाद में उन्होंने उससे छीन ली, इसलिए उसने बदला लेने के लिए हमको ये मिशन दिया, जो कि हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया। अब देखते हैं इस वाले एपिसोड में क्या होता है। पिछले एपिसोड में काफ़ी थ्रिलिंग मिशन करने के बाद माइकल फाइनली अपने घर पहुंच गया है और अब वो मिलने जा रहा है जिमी को, जो कि उसका बेटा है, क्योंकि उसको जानना है कि उसके दोस्त कैसे है, वो कैसे इन्वायरमेंट में रहता है बाहर जाने के बाद। और जिमी यार दिन भर टीवी में गेम खेलते रहता है, ये कौन सा गेम खेलते रहता है जिमी क्या पता, इतना एडिक्टिव है उसके लिए। और अभी वो जिमी से बोल रहा है कि चलो भाई मेरे साथ, मेरे को तुम्हारे दोस्तों से मिलाओ। और जिमी मना कर रहा है क्योंकि ऑफकोर्स जिमी नहीं चाहता है कि माइकल उसके दोस्तों के साथ मिले, पर फिर भी माइकल ने ज़बरदस्ती जिमी को कन्विंस कर लिया है अपने साथ आने को। अरे भाई हेडफोन्स, हाँ thanks Michael भाई। तो चलो बाहर, अब हम जाएंगे जिमी के दोस्तों से मिलने के लिए। और जिमी ने माइकल को एड्रेस बता दिया है, तो हम कार में बैठेंगे और डायरेक्ट मिलेंगे जिमी के दोस्तों से और बात करेंगे उनके साथ जो कि करनी है हमको। और चलो पहले कार में बैठ जाते हैं। और जिमी एक बहुत ही बिगड़ा हुआ लौंडा है, वो दिन भर गेम खेलते रहता है, उसको ड्रग एडिक्शन है, उसको एक मतलब हर चीज़ का एडिक्शन है यार, ड्रग्स से, टीवी से, हर चीज़ का एडिक्शन है। तो इसलिए माइकल को देखना है कि उसके दोस्त भी ऐसे है क्या, तो इसलिए माइकल उसको ज़बरदस्ती खींच के लेके जा रहा है उसके दोस्तों के पास। और एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसके लिए मैंने ये ड्राइविंग वाला पार्ट स्किप नहीं किया है, वो है कि हमारे वीडियो जो है बहुत इरेगुलर आ रहे हैं। हमारे जो रेगुलर व्यूअर्स होंगे उनको पता होगा कि हमारे वीडियोस काफ़ी देर देर से आ रहा है अभी। उसके पीछे का सिर्फ एक रीज़न है कि मैं ट्वेल्थ में हूँ, मेरे को बहुत सारा पढ़ाई का लोड आ चुका है, तो इसलिए मेरे को आधा दिन लगभग पढ़ाई करनी पड़ती है और आधा दिन बाकी के काम, ऐसे मेरे को वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल रहा है। तो इसलिए मेरे को थोड़ा सा एडजस्ट करके अब नए शेड्यूल में फिक्स होने में टाइम लगेगा, इसलिए तब तक थोड़ा सा इनकन्वीनियंस होगा आपका, तो उसके लिए सॉरी। और मैं इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो उसके लिए मेरे को एक लाइक देते जाओ और एक प्यारा सा सब्सक्राइब देते जाओ जो कि नए व्यूअर्स हैं, और जिन्होंने पहले से सब्सक्राइब करके रखा है उनको काफ़ी काफ़ी thank you. तो अभी जल्दी से हम जाएंगे उस जगह पे जहाँ पे हमको जिमी लेके जा रहा है। अरे ट्रक भाई, हाँ चलो जल्दी से, वो सामने मेरे को लग रहा है वो वाला स्पॉट है जहाँ पे हमको जाना है, ये बर्गर कैफ़े नाम का। तो जिमी के दोस्त बर्गर कैफ़े में काम करते, ये जिमी है क्या यार, ये चीज़ क्या है जिमी?
For once in your life,
तो जल्दी से जाते हैं। और जिमी का कहना ये है कि जो सामने बंदा खड़ा है वो जिमी का दोस्त है। तो ये बंदा जिमी का दोस्त है, ये तो मेरे को बुढ़ा लग रहा है यार। और जिमी बता रहा है कि उसके पास जो पाउडर है वो कॉफ़ी है, जो कि बहुत अच्छी लगती है। ये दोस्त जो इस शॉप में काम करता है बर्गर कैफ़े, उधर की कॉफ़ी बहुत अच्छी है, तो इसलिए वो दोस्त हमको मैनेज करके देगा कॉफ़ी।
ये दोस्त देख के मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, मेरे को कुछ तो भी गड़बड़ लग रही है। और ये दोस्त काफ़ी मेरे को बिगड़ा हुआ लग रहा है जिमी जैसा ही, तो मेरे को बहुत शक आ रहा है कि इन्होंने कुछ तो भी गड़बड़ की है, क्योंकि ऐसे कोई कैफ़े में जाके कॉफ़ी थोड़ी ना ला के देगा यार। कॉफ़ी तो हम वहाँ पे जाके भी पी सकते हैं। माइकल वैसे तो बहुत शातिर बंदा है, लेकिन जिमी उससे ज़्यादा शातिर निकला यार। जिमी ने माइकल को पूरी तरह से उल्लू बना दिया है, क्योंकि क्लियर क्लियर दिख रहा है यार, ऐसे पैकेट में कोई कॉफ़ी देता नहीं है। लेकिन माइकल ने वो मान भी लिया और माइकल का आने का उद्देश्य एक था कि उसको दोस्तों से मिलना है, और जिमी ने ट्रिक करके उसको एक ड्रग डीलर से मिलवा दिया है शायद से, जो कि जिमी का एक रेगुलर ड्रग डीलर है, जिसको उसने दोस्त करके मिलवा दिया। तो भाई माइकल को पूरी तरह से चकमा दे दिया है जिमी ने और काफ़ी बुरा फंसा दिया है। भाई माइकल की ज़िंदगी बहुत ही मुश्किल भरी है यार, उसको उसकी बीवी बेटे सब पूरी तरह से परेशान करके रख देते हैं। और माइकल को समझ में कैसे नहीं आया कि जिमी ने उसके साथ इतनी बड़ी साजिश की है, क्या पता। ओ भाई ड्रग्स का असर होने लगा यार, ड्रग्स का असर होने लगा है यार, माइकल पे असर होने लगा और हमारा शक सही निकला कि वो कोई कॉफ़ी नहीं थी, वो थे ड्रग्स जो कि माइकल को दिए गए थे। और अब माइकल के साथ ये जो खेल हो रहा है, ये जो उसको दिख रहा है ना, ऐसा बहुत बुरा फील हो रहा है मेरे को माइकल के लिए। और अब माइकल की कंडीशन काफ़ी ख़राब है और वो गाड़ी चला नहीं सक रहा है। और रोक दे भाई साइड में, तेरे को प्रॉब्लम हो रहा है तो। और मेरी सुनते ही माइकल ने गाड़ी रोक दी है। और अब माइकल को चक्कर आ रहा है एकदम, जैसे अब उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। और जिमी ने ये बहुत ही सोच समझ के किया है। और ये क्या, अरे जिमी, जिमी तो काफ़ी ख़राब बंदा है यार, अपने पिताजी को ऐसे हालत में रास्ते पे फेंक के कौन जाता है। अब उसके ऊपर से गाड़ी चली गई, वो मर गया, तो उसका पालन पोषण कौन करेगा, तेरे गेम्स खरीद के कौन देगा पागल बच्चे। अब यार माइकल का क्या होगा, इतनी बुरी सिचुएशन में रास्ते पे गिरा है। एक मिनट, कौन, कौन खींच रहा है माइकल को, ये, ये हो क्या रहा है? अरे भाई साहब ये, ये क्या है, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा ये क्या। ये माइकल को किधर लेके आ गए तुम लोग? पर कौन लोग, कौन है ये लोग? बंदर जंगल में आ गए लग तो, अरे इतने सारे बंदर नाच क्यों रहे? अरे यार ये कहाँ पे आ गया माइकल? और उसके आजू बाजू, ओ my God, ये तो aliens है। माइकल को aliens उठा के लेके गए। अब मेरे को पता नहीं है कि ये माइकल के साथ ड्रग्स की वजह से हो रहा है या फिर सच में aliens आए, लेकिन सिचुएशन बहुत ही डेंजरस है। और ये aliens माइकल के साथ कुछ तो भी सर्जरी टाइप कर रहे हैं और शायद उनको माइकल से कुछ तो भी लेना है। अब वो क्या लेना है मेरे को पता नहीं है, लेकिन ये क्रिएचर्स तो काफ़ी खतरनाक है यार, ये कितने डरावने से aliens है। ओ माय गॉड, और ये क्या हुआ? माइकल को उन्होंने फेंक दिया है spaceship से और माइकल अभी एक अलग ही डायमेंशन में गिर रहा है नीचे। और मेरे को पता नहीं है कि ड्रग्स का असर है या फिर माइकल को सच में aliens ने एबडक्ट कर लिया था। अब माइकल पूरी तरह से फ्री फॉल कर रहा है ज़मीन पे। और अब माइकल के साथ बहुत खतरनाक एक्सपीरियंस था ये। माइकल को aliens लेके गए अपने spaceship में, कुछ तो भी किया 2-3 मिनट और फिर छोड़ दिया। और ये सब जिमी की वजह से हुआ। माइकल तू घर पे जाके जिमी को इतना चप्पल से मार यार, बहुत ज़्यादा मार, कितना गंदा है जिमी।
I got a bit of an situation.
और माइकल अभी गिर रहा है, अभी इसको ये गिर के वास्टेड तो नहीं होगा ना, मरेगा तो नहीं ना, पता नहीं मेरे को बिल्कुल। और ये क्या हुआ माइकल के साथ, ये हो क्या रहा है, ये हुआ क्या मेरे को समझ में नहीं आ रहा यार। ओ my God यार, gta 5 किसी मूवी से कम नहीं है, इसके ग्राफिक्स और ये बहुत खतरनाक है, मूवी लाइक है पूरे तरह से। तो माइकल अभी फिर से उठ गया यार, शायद ड्रग्स का असर ख़त्म हो गया है। तो यार कपड़े पहन के तो भेजते, तुम aliens हो या स्त्री हो पता नहीं। कपड़े निकाल लिए माइकल के, तो aliens शायद कपड़े लेने आए थे <laughs> पता नहीं। ये साइकिल पड़ी है इधर की, लेके जाते हैं और घर पे जाके जिमी को कुत्ते जैसा मारेंगे। चलो जल्दी से चलो। ये साइकिल माइकल को ऑकवर्ड भी नहीं लगता है ऐसे नंगा फिरने में पूरे शहर में, सॉरी घूमने में <laughs> मराठी बोल दी मैंने। चलो जल्दी से, इस साइकिल में लाइट है यार, हमारे यहाँ पे ऐसी साइकिल नहीं होती। चलो किधर है माइकल का घर, जल्दी से जाते हैं माइकल के घर पे और घर पे जाके पहले कपड़े पहनते हैं और फिर जिमी की पिटाई करते हैं, क्योंकि उसके वजह से हमको इस दुनिया के नहीं दूसरी दुनिया के लोग किडनैप करके गए हैं। और माइकल को उससे फ़र्क भी नहीं पड़ रहा है, क्यों पता नहीं। और घर के काफ़ी पास छोड़ के गए यार एलियन लोग, बहुत ही अच्छे थे, अच्छे घर के लगते हैं। <laughs> चलो भाई हम घर पे आ गए हैं, अब जल्दी से जाके पहले तो कपड़े पहनते हैं, फिर बाकी के चीज़ें करते हैं, क्योंकि कपड़े ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलो हमारी रूम किधर है, ये इधर किधर है यार माइकल? वो letter, अरे भाई साहब इस लेटर में ये लिखा है, ये Michael के वाइफ का लेटर है, वो कह रही है कि Jimmy ने हमको बताया कि तुम ड्रग्स लेके गाड़ी चला रहे थे, इसलिए हम तुमको छोड़ के जा रहे हैं।
Michael, I think you finally lost your mind. I guess I I already
तो जिमी ने काफ़ी साजिश की है और सारे घर वालों को Convince किया है कि माइकल बहुत ही ख़राब बंदा है, तो हम उनको छोड़ के चले जाते हैं।
one of my favorite his friend. And Jimmy said the drugs in your car.
Jimmy जैसा ख़राब बेटा मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। और जिमी ने मार खाने से पहले ही भाग गया जिमी।
We decided to move out Promised me to change, and he has changed a bit.
अभी अगर ये हाथ में आता ना तो बहुत मार खाता, लेकिन वो सारे छोड़ के चले गए बेचारे माइकल को।
And the reason now I
अब बेचारा माइकल अकेला है, क्या करेगा माइकल यार, अकेले गया माइकल काम से, पूरी ज़िंदगी ख़राब हो गई।
think I'm gonna speak to I'm just try to contact us.
तो बस यार आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं जल्दी ही gta 5 के नेक्स्ट एपिसोड में ऐसी खतरनाक स्टोरी लाइन के साथ। चलो बाय बाय।